हेलो गाइस, नमस्कार। तो चलो, अगर हमने पिछले वीडियो की बात की तो हमने ये तीन फार्मूलाज का प्रूफ देखा हुआ है, जो कि है कांस्टेंट नंबर का one upon S e raise to A T का one upon S minus A and T raise to N का gamma N plus one and S power N plus one. ये तीन प्रूफ हमने देखे हैं। अगर आपने इन वीडियो को नहीं देखा तो आप इन वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलो आज के वीडियो में हम ये दो फॉर्मूले का प्रूफ देखेंगे, जो कि है Laplace transform of sine A T is equal to A upon में S square plus A square and Laplace of cos A T का एस अपॉन में S square plus A square किस तरीके से आता है। तो चलो बिना किसी देरी के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ाते हैं। सो, देखो हमने ये जो फोर्थ फार्मूला है उसका हम प्रूफ देखने वाले हैं, जिसका हमको बताया गया कि sine A T is equal to A upon में A square plus B square आता है। तो ये हमारा फर्स्ट डेफिनेशन है Laplace transform का, जो मैंने पहले बता दिया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड इसी, इसी डेफिनेशन के थ्रू हमने पिछले भी फॉर्मूलाज सॉल्व किए, प्रूव किए एंड आगे भी हम प्रूफ करने वाले हैं। सो, चलो ये हमने डेफिनेशन लिख दी। यहाँ पर हमको सिर्फ एफ ऑफ टी में क्या पुट करना है, तो साइन ए टी। सो हमने Laplace of sine A T हमको निकालना है, तो Laplace of sine A T लिख दिया is equal to integration zero to infinity e raise to minus S T. F T की जगह पर क्या पुट किया हमने, तो साइन ए टी जो कि हमको दिया गया। सो, देखो इस, इस फॉर्मूले को प्रूफ करने के लिए हमको एक चीज़ की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, जो कि ये E A T dot sine B T D T का फॉर्मूला। अगर ये आपको फॉर्मूला याद नहीं या फिर पता नहीं तो आप इस प्रूफ को नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, अगर आपको ये फॉर्मूला आता है तो आप इजी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखो ये फॉर्मूला क्या बोलता है, अगर E A T sine B T हुआ तो इसका फॉर्मूला होता है ई ए टी अपॉन में A square plus B square and bracket A sine B T minus B cos B T. देखो यहाँ पर sine B T cos B T है तो सेम है, पहले ए है बाद में बी है एंड बीच में माइनस है। देखो यहाँ पर ये फॉर्मूला का क्या यूज़ है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये फॉर्मूला एंड ये फॉर्मूला इजी सेम सेम दिख रहा है। यहाँ पर सिर्फ ए की वैल्यू है, वो, वो क्या है, ए इज इक्वल टू यहाँ पर माइनस एस दिया है एंड बी जो है वो ए दिया है, ठीक है। तो सिर्फ हमको क्या करना है, ये जो पूरा फॉर्मूला है यहाँ पे, वहाँ पर सिर्फ जहाँ जहाँ पर ए है वहाँ पर माइनस एस पुट करना है एंड जहाँ पर बी है वहाँ पर ए पुट करना है। सो, अगर हमने पुट किया तो हमको वैल्यू मिलती है ये। सो, देखो हमने क्या किया, ई ए टी, यहाँ पर ई ए टी था इसलिए यहाँ, लेकिन यहाँ पर क्या दिया है ई माइनस एस टी, तो हमने ई माइनस एस टी लिखा। A square plus B square मैंने बता दिया है कि यहाँ पर ए की जगह पर क्या है माइनस एस एंड बी की जगह पर क्या है ए। सो हमने क्या पुट कर दिया, वही ए ए की जगह पर एस एंड बी की जगह पर ए। सो हमने पुट कर दिया एंड यहाँ पर भी ए की जगह माइनस एस, बाकी फॉर्मूला जैसे कि जैसे कि जैसा साइन बी टी, बी की वैल्यू है यहाँ पर ए, ठीक है ए, इसलिए हमने साइन ए टी लिखा minus A cos A T. So हमने इस पूरे फॉर्मूले को आसानी से पुट कर दिया। अब देखो, अब हम इसका इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन के बाद आ, आ चुका है, ठीक है, इतना हो गया। अब इसमें हमको लिमिट्स पुट कर देने, तो चलो लिमिट्स पुट कर देते हैं। देखो लिमिट्स पुट करना बहुत ईजी है। हमको पता है कि ई माइनस इन्फिनिटी क्या होता है, ई माइनस इन्फिनिटी होता है ज़ीरो, ई माइनस इन्फिनिटी होता है ज़ीरो। सो देखो अगर हमने यहाँ पर ई माइनस इन्फिनिटी पुट कर दिया तो ये पूरी टर्म क्या हो जाएगी, ज़ीरो। इसलिए मैंने इस पूरी टर्म को क्या लिख दिया, ज़ीरो, ठीक है। माइनस ए रेस टी, इसकी लिमिट्स देगी ज़ीरो टू इन्फिनिटी। तो हम इसको किस तरीके से पुट करते हैं, ए ए इन्फिनिटी माइनस यानी कि A upper limit minus A lower limit, ठीक है। तो इसी तरीके से हमने अपर लिमिट जब हमने पुट किया इन्फिनिटी तो ये पूरी टर्म क्या बन गई, ज़ीरो। एंड जब हम इसमें ज़ीरो पुट करते तो क्या वैल्यू जाते हैं, ई ज़ीरो अपॉन में S square plus S square and T की जगह पर ज़ीरो, टी की जगह पर ज़ीरो, तो sine zero cos zero and यहाँ पर एस है, देखो मैंने साइन का एस पकड़ लिया, यहाँ पर एस है, ठीक है, माइनस एस है यहाँ, क्योंकि ए की वैल्यू क्या है, माइनस एस, ठीक है। ये हो गया पूरा, हमने ये हटा दिया, ये माइनस पूरी इस तरीके से लिख दिया। आपको पता होना चाहिए कि साइन ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। साइन ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है, एंड कॉस ज़ीरो होता है वन, कॉस ज़ीरो होता है वन। ये आपको वैल्यू पता हो पता होंगी, बहुत ही ईजी है, ठीक है। साइन ज़ीरो की वैल्यू होती है ज़ीरो एंड कॉस ज़ीरो की वैल्यू होती है वन। सो अगर हमने यहाँ पर पुट कर दी तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो एंड कॉस ज़ीरो की ए, यहाँ पर वन आ गया, वन इंटू ए यानी कि ए, ठीक है। uh, ये भी हमको वैल्यू पता है, ई ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, वन। सो ई ज़ीरो की वैल्यू वन पुट कर दी हमने, ये वैसा के वैसा, यहाँ पर माइनस ए आएगा, सो यहाँ पर minus A and minus one बन गया ए। सो हमारा ये इक्वेशन प्रूव हो गया। बहुत ही आसान था, बहुत ही ईजी था, सिर्फ आपको ये जो फॉर्मूला है वो पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला क्या है। अगर ये फॉर्मूला आपको पता होगा तो आप इस प्रूफ को ईजी तरीके से कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से कॉस एटी का भी सेम होता है, ठीक है। इसी तरीके से जो कॉस एटी होता है वो भी इसी तरीके से होता है, उसमें भी सिर्फ यही फॉर्मूला आपको याद रखना है कि जो ई वह यहाँ पर जो साइन का था वहाँ पर पहले साइन था, बाद में कॉस था। यहाँ पर कॉस की जगह पर पहले कॉस है, बाद में साइन है, बाकी फॉर्मूला सेम है, ठीक है, बाकी फॉर्मूला सेम है। देखो यहाँ पर साइन पहले था, बाद में कॉस था, A T A sine B T and minus B cos B T था साइन की फॉर्मूले में, ठीक है। एंड जो कॉस का फॉर्मूला है वहाँ पर क्या है, पहला कॉस है एंड बाद में साइन है, बाकी का फॉर्मूला सेम है। तो वही वैल्यूज़ आपको पुट कर देनी है, ठीक है। एंड ये अच्छी तरीके से देखो हाँ, क्योंकि मैंने भी इसमें बहुत गलतियाँ की है कि आपको पहले देखना है कि ए की वैल्यू क्या दी है माइनस एस एंड बी की वैल्यू क्या दी है। देखो ए की जगह पर क्या है माइनस एस एंड बी की जगह पर क्या है ए। तो ये फॉर्मूला का यूज़ करके सिर्फ आपको ये वैल्यूज़ पुट कर देनी है, ठीक है। ये वैल्यूज़ आपको क्या कर देनी है, पुट कर देनी है। तो आप इसी ये भी प्रूफ को बहुत ही आसानी से कर लोगे। मैं आशा करता हूँ कि ये आप खुद से भी कर सकते हो या फिर मुझे आप खुद से करके दिखाओ, ठीक है। तो चलो ये बहुत ही दो आसान से प्रूफ थे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और दो प्रूफ लेके। तब तक के लिए धन्यवाद, टाटा, बाय बाय, पढ़ते रहिए।